केंद्र सरकार ने नई शिक्षा नीति को अमलीजामा पहनाने का काम शुरू कर दिया है। इसके लिए केंद्र सरकार ने यह फैसला किया है कि शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के तहत नई योजना के तौर पर STARS प्रोजेक्ट को शुरू किया जाएगा। छह राज्य इसके दायरे में आएंगे। इस परियोजना पर 5,718 करोड़ रुपए की लागत का अनुमान है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की बुधवार को हुई बैठक में इस परियोजना को मंजूरी दे दी गई है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और नरेंद्र सिंह तोमर बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में लिए गए फैसलों की जानकारी दी।
नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अब अमली जामा पहनना शुरू किया है और इसके लिए आज एक STARS कार्यक्रम का तय किया है, निर्णय किया है कैबिनेट ने। STARS का लॉन्ग फॉर्म है strengthening teaching learning and results for states. इसका मतलब यह है कि अब जो शिक्षा होगी वो रट्टा लगाकर पढ़ाई करना नहीं है, पढ़ाई समझकर सीखना, यह मतलब है पढ़ाई का। और इसके लिए ये STARS कार्यक्रम बना है जिसको मंजूरी दी है।
इसके अलावा केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत 520 करोड़ रुपए के विशेष पैकेज को मंजूरी दी। जावड़ेकर ने बताया कि मंत्रिमंडल ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख में दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के लिए 520 करोड़ रुपए के विशेष पैकेज को मंजूरी दी है। सरकार चाहती है कि ये योजना 10 करोड़ महिलाओं तक पहुंचे। ग्रामीण कश्मीर, लद्दाख और जम्मू में रहने वाले दो तिहाई लोग इस योजना में शामिल होंगे। यह पाँच साल के लिए रहेगी और इसका फायदा दस लाख अट्ठावन हजार परिवारों को होगा।
जम्मू कश्मीर में और लद्दाख में जो देश का जो तरीका था संख्या ढूंढने के लिए, चिन्हित करने के लिए, उससे जम्मू कश्मीर में बहुत कम महिलाओं का सहभाग होता था। उसको दूर करके अब यह तय किया है कि कश्मीर में ग्रामीण दो तिहाई परिवार, ग्रामीण कश्मीर, लद्दाख, जम्मू में बसे दो तिहाई परिवार इस योजना में शामिल होंगे। इसके लिए दीनदयाल अंत्योदय राष्ट्रीय आजीविका मिशन का फायदा सबको मिले, इसलिए आज 520 करोड़ का एक विशेष पैकेज Jammu Kashmir एवं लद्दाख के लिए दिया है।
केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने कैबिनेट के फैसले को अभूतपूर्व बताया है। उन्होंने ट्वीट कर इस फैसले को भारतीय शिक्षा क्षेत्र में ऐतिहासिक दिन बताया है। यह परियोजना नई शिक्षा नीति के उद्देश्यों को हासिल करने में मददगार होगी और गुणवत्ता आधारित शिक्षा पर जोर देगी। यह परियोजना समझ के साथ सीखने पर आधारित होगी। यह School शिक्षा प्रणाली की निगरानी पर केंद्रित होगी, जिससे शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार होगा।